दोस्तो वीडियो में दी गई जानकारी न्यूज पेपर इंटरनेट पर उपलब्द जानकारी के अधार पर दी गई है इस्टेडी कास्ट चैनल इसके सेचिया जूट होने का दावा नहीं करता है सेव को फ्रीज से बाहर रखने पर वह 10 गुना तेजी से पकता है नेक्स नमबर दो कभी आपने सोचा होगा कि सेव पानी में क्यों तैरते हैं इसका करण यह है कि इसके अंदर 25% भाग हवा से बना होता है इसका करण यह होता है कि इसका अंदर से 25% भाग हवा से बना होता है दर्ती पर सेव बहुत पहले से मौझूद है, पैसाट सो इसीव पूर आजपास के इसके प्रतित्विक शक्ष पाए गए है दुनिया में पहली बार सेव हजारो सालत के मद्यम से ACI देश खजागनिस्तान में पैदा हुए थे नेक्ष नंबर पाँच आम और केले के बाद सेव दुनिया का तीसरा सबसे लोग प्रियेफल है नेक्ष नंबर चे यह है कि नीन भागने के लिए काफी की तुलना में एक सेव अधिक करागा रहे। इसकी प्रकरतिक चीनी कैफीन की तुलना में अधिक सकती शाली है नेक्स नमबर साथ पर हैं दुनिया का सबसे बड़ा सेव जापान में पाय जाता है जिसका वजन एक एक तसमलो आठ सो उनननेंचस किलोगराम था नेक्स वर्षन नेक्स पर हैं नमबर आट दुनिया भाई में सेव की 75 सो से भी ज्यादर किसमें परजात्याइग पाय जाती हैं नमबर दस पर हैं सेव तीन दंगों में पाय जाता है। रावर लाल नेक्स्ट नमबर ये सेव एपल जिसे ज़्यादा कहां पाय जाता है चीन, यूएस, टार्की, पॉलेंड और इटली सबसे ज़्यादा सेव उत्पादन देश हैं नेक्स्ट नमबर ग्यारा पर है एक सेव का उस्तन दस बीच होते हैं एक सेव में उस्तन दस बीच होते हैं नमबर बारा पर है भारत में सेव का सबसे बड़ा उत्राज उत्पादन कुन सा है जम्मू कस्मीर हिमाचल परदेश उत्राखन राजी सेव का उत्पादन में सबसे लगते हैं नेक्स्ट नमबर 15 दरसल सेव का पेड़ गुलाब की परजाती का ही एक हिस्सा है नेक्स्ट 16 सेव को सेव के फलने से पहले इस पर फूल लगते हैं जो गर्मी और के मोसम में फूलते हैं 17 इसके फूल बहुत ही खूशुरत होता है जिसका रंग सफेद गुलाबी और पीला होता है नेक्स्ट नमबर 18 पेड़ का एक सेव फल के लिए लगबग 50 पत्यों से भी उर्जा संगरित करने की जूरत पड़ती है नेक्स्ट नमबर 19 पर है जंगली सेव को पेड़ों पर फल काटेदार साकाव द्वार संदक्षित होते हैं नेक्स्ट नमबर 20 सेव के पेड़ अलग-अलग उचाईयों तक बढ़ते हैं जो पेड़ की परजातियों के आधार पर 5 से 30 फीट तक हो सकते हैं नमबर 21 पर है सेव में कौन सा विटामिन पाए जाता है दोस्तों इसमें विटामिन C की भरपूर मत्रा हो जाती है पाए जाते हैं इसके अलावा इसमें फाइबर और अंटेक्सिदेंट तर्यूं मुझूद पाए जाते हैं नेक्स्ट नमबर है 22 सेव कभी भी छीलकर नहीं खाने चाहिए क्योंकि इसके छीलके में दो त्याई फाइबर और बहुत सारे अंटेक्सिदेंट पाए जाते हैं जो हमारे स्रीर के लिए बहुत लावकारी होते हैं देने माद दोस्तों आजिए कर दोस्तों आजिए